हेलो फ्रेंड, स्वागत है dream job Adda educational YouTube channel पे। सो, आज हम मध्य प्रदेश आबकारी विभाग, मध्य प्रदेश पटवारी और मध्य प्रदेश के जितने भी एग्जाम हैं जिनमें साइंस आती है, यानी कि साइंस एक पार्ट है, तो उसके लिए हम आज 14 नंबर की टेस्ट मॉक टेस्ट लेके आए हैं। तो आप इसको बेहतर तरीके से आप एक बार खुद से भी अटेम्प्ट करने की कोशिश कीजिएगा और उसके बाद आप आंसर देखिएगा कि आपसे कितने बन रहे हैं या कितने नहीं बन रहे हैं। ठीक है, अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल Dream Job Adda, वहां आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। अगर इसकी आपको पीडीएफ चाहिए तो आप चैनल का नाम लिख सकते हैं, टेलीग्राम चैनल का नाम, तो वहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं इसकी पीडीएफ। तो टेलीग्राम देखिए, आप टेलीग्राम में जाएंगे और टेलीग्राम में सर्च बार में Dream Job Adda जब सर्च करेंगे, Dream Job Adda, ठीक है, जब आप इसको सर्च करेंगे तो एक चैनल आएगा जिसका लोगो ऐसा ही है, जो हमारे चैनल का लोगो सेम ऐसा ही लोगो है, तो वहां पर आपकी इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, पहला क्वेश्चन है, वाहन की गति को जानने के लिए यानी कि मापने के लिए, मापने में मदद करता है। तो वाहन की गति जो है किसके द्वारा मापी जाती है? तो ये मापी जाती है स्पीडोमीटर के द्वारा। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। देखिए, वोल्ट मीटर क्या होता है? वोल्ट मीटर से हम वोल्टेज को मापते हैं, यानी कि विभवांतर को मापा जाता है। वोल्ट मीटर से विभवांतर को मापते हैं, विभवांतर को मेजर करने के लिए करते हैं। ठीक है, यही बात है लैक्टोमीटर। लैक्टोमीटर से क्या है, मिल्क की प्योरिटी के लिए, दूध की प्योरिटी के लिए, यानी कि दूध की, दूध का गाढ़ापन, गाढ़ापन मापने के लिए इसका यूज करते हैं लैक्टोमीटर का। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी जल विद्युत गृह में विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन होने वाली ऊर्जा कौन सी है? तो इसका मतलब समझिएगा, जब विद्युत गृह होते हैं, जल विद्युत गृह में जो विद्युत ऊर्जा बनती है वो किस ऊर्जा के परिवर्तित होकर विद्युत ऊर्जा में बनती है? तो ये एक गतिज ऊर्जा होती है। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा। जब वाटर जो होता है, वाटर की जो स्पीड को, यानी कि स्पीड से पानी को छोड़ा जाता है, गति से छोड़ा जाता है, जो कि टरबाइन में पड़ता है, इसके कारण ये गतिज ऊर्जा को कन्वर्ट कर पाता है विद्युत ऊर्जा में। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। सो वहीं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रकृति में कभी अकेले नहीं रह सकता, यानी कि प्रकृति में उसका अकेले में कोई अस्तित्व नहीं है। तो देखिए यहाँ पर जो बल है, जो फोर्स है, ये कभी अकेले नहीं रह सकता है। ठीक है, इस बात को हमेशा समझिएगा। और बल क्या है, एक सदिश राशि है। बल एक सदिश राशि है, सदिश राशि है, सदिश राशि है, और ये कभी अकेले नहीं रहता, हमेशा पेयर में ही रहता है। ठीक है, सो नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी पिंड का भार न्यूनतम कहाँ पास होता है? जो पिंड होता है, कोई भी पिंड का भार यानी कि वेट जो होता है, वेट होगा कहाँ पास न्यूनतम होगा? तो ये जो न्यूनतम इसका जो भार हो जाएगा वो हो जाएगा भूमध्य रेखा पे, यानी कि इक्वेटर पे जो होगा, इक्वेटर पे इसका भार, इक्वेटर पे इसका भार मिनिमम होगा और ध्रुवों पे, पोल जो होगा, ध्रुवों पे इसका भार मैक्सिमम होगा, मैक्सिमम होगा इसका भार जो होगा पोल पे हो जाएगा, ध्रुवों पे इसका भार जो होगा वो मैक्सिमम होगा, इक्वेटर पे जो होगा इसका भार मिनिमम हो जाएगा, ठीक है। अगर जहां वेट की, वेट की बात, ठीक है, ये हो गया। और ये हम द्रव्यमान की बात करते हैं, द्रव्यमान जो होता है वो हर जगह समान होता है, उसमें ग्रेविटी का कोई फर्क नहीं पड़ता। तो इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाए, न्यूनतम पूछा तो ए हो जाएगा। क्रायोजेनिक डैश डैश दर्शाता है, तो क्रायोजेनिक जो होता है वो कम तापमान को दर्शाता है, तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा। यही किसी एकल आवृत्ति की आवाज को क्या कहते हैं, यानी कि एकल सिंगल जो होती है आवृत्ति की आवाज को क्या कहते हैं, तो ये कहते हैं टोन कहते हैं। जो सिंगल आवृत्ति है टोन कहते हैं। यदि कई आवृत्तियों को मिश्रित किए, मिश्रित कर देते हैं, यानी कि मिक्स कर देते हैं, तब उसको नोट कहते हैं। नोट जो होता है कई आवृत्तियों को मिक्स जब कर देते हैं, जब कई आवृत्ति को, आवृत्ति को मिश्रित कर देते हैं, मिश्रित करने के पश्चात बनती है, ठीक है, करने के बाद जो हमारे पास आएगा वो होती है नोट आएगी उसको, और सिंगल को हम टोन बोलते हैं। यही एक गोलाकार दर्पण जिसकी परावर्तक सतह अंदर की ओर मुड़ी है, जिसकी परावर्तक सतह जहां से रिफ्लेक्ट होगी हमारी कोई भी लाइट वो अंदर की तरफ है, तो उसे हम क्या कहेंगे। देखिए अंदर की तरफ का मतलब क्या है, ये ऐसा हुआ है, ठीक है, और ऐसा कब होगा, जब ये अवतल दर्पण होगा। ये अवतल दर्पण है, अवतल दर्पण। अगर हम बात करेंगे अवतल दर्पण का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है, काफी ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, तो ये दाढ़ी बनाने के लिए, दाढ़ी बनाने के लिए अवतल दर्पण का उपयोग करते हैं। यही जो आपकी सर्च लाइट होती है, यानी कि जो आपके पास लाइट होगी, सर्च लाइट होती है, यानी कि टार्च लाइट जो होगी ना, टार्च लाइट, उसी को सर्च लाइट, टार्च लाइट में भी इसका उपयोग करते हैं, अवतल दर्पण का करते हैं, ठीक है। और देखिए सोलर कुकर में भी, सोलर, सोलर कुकर में भी इसका इस्तेमाल करते हैं अवतल दर्पण का, सोलर कुकर। और एक चीज और है, जो वाहनों की जो लाइट होती है, वाहनों की जो हेडलाइट होती है, वहां भी अवतल दर्पण ही होता है, वाहनों की हेडलाइट, ठीक है, हेडलाइट में अवतल दर्पण होता है। अगर देखिए यहाँ पर एक चीज कंफ्यूज मत होइएगा, वाहनों का जो रियर मिरर होता है जिससे आप देखते हैं ना, वो उत्तल दर्पण होता है। तो ये हेडलाइट जिससे आगे का जो पोर्शन होता है जहां से लाइट निकलती है, वो होता है आपका अवतल दर्पण हो जाएगा।
सो नेक्स्ट, इनमें से कौन सा रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है? इन चारों में से कौन सा ऐसा है जो रासायनिक ऊर्जा को, तो बैटरी जो होगी, बैटरी जो होती है इसमें रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट किया जाए तो इसका आंसर हो जाएगा ए। मोटर क्या होता है? मोटर विद्युत को यांत्रिक में कन्वर्ट करती है, विद्युत को यांत्रिक में मोटर कन्वर्ट करता है, यांत्रिक ऊर्जा में, ठीक है, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में। यही का डायनेमो जो होगा मैकेनिकल को इलेक्ट्रिक में कन्वर्ट करता है, यानी कि विद्युत में करेगा, और जनरेटर भी होता है, ये भी मैकेनिकल को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट, यानी कि यांत्रिक को विद्युत ऊर्जा में, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, को विद्युत ऊर्जा में। सो नेक्स्ट क्वेश्चन में चलेंगे हम कि निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन है। तो इनमें से कौन सा रासायनिक, देखिए दूध का दही में जमना, दूध का दही में परिवर्तन जो होता है वो होता है एक रासायनिक परिवर्तन हो जाएगा। सो निम्न में से अधातुओं का भौतिक गुण नहीं है। देखिए अधातुओं का कौन सा भौतिक गुण नहीं है, यहाँ पर नहीं की बात की तो अधातुओं के गुणों की अगर बात करेंगे तो देखिए अधातुओं के अगर हम गुणों की बात करेंगे, कुछ पॉइंट्स लिख लीजिए। देखिए इसका जो होगा गलनांक और क्वथनांक जो होता है निम्न होता है, गलनांक और क्वथनांक निम्न होता है। उष्मा और विद्युत का ये कुचालक होता है, धातु जो होगी उष्मा और विद्युत का कुचालक चुला कुचालक होता है। यही ये आघात वर्धनी ना होता है, यानी कि आघात वर्धनी नहीं होता है, ये भी हो जाएगा, ये अधातुओं के गुण है, ठीक है। तो इसमें जो केवल ठोस अवस्था, तो अधातु जो होते हैं वो तीनों अवस्थाओं में पाए जाते हैं, तीनों अवस्था में पाए जाते हैं, अवस्था में पाए जाते हैं, ठीक है। ठोस, द्रव, गैस तीनों में पाए जाएंगे, ठोस हो गया, द्रव हो गया और गैस। अधातु ये तो ये वाला गैस है कि सिर्फ ठोस में पाए जाते हैं, ये इसका करेक्ट आंसर होगा क्योंकि इस तीनों में पाए जाते हैं। सो नेक्स्ट, एल कक्ष में रखे जाने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होती है? देखो किसी भी कक्षा में, कक्षा में किसी भी कक्षा में अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होती है? अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या जो होगी, इलेक्ट्रॉनों की संख्या जो होगी, इलेक्ट्रॉनों की जो संख्या होती है वो होती है टू एन स्क्वायर, ठीक है। जहां एन की बात करेंगे, एन डिफरेंट डिफरेंट होती है अलग अलग कक्षाओं के लिए। देखो के एल एम एन चार कक्षा जैसे, तो के के लिए एन का मान एक होता है, एल के लिए दो होता है, एन के लिए तीन होता है, एम के लिए तीन और एन के लिए चार। तो यहाँ पास किसकी बात कर रहे हैं, कौन से, एल कक्षा। एल कक्षा में दो होता है तो टू इंटू टू के पावर टू, यानी कि ये हो जाएगा आठ। तो इसका आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। यही हम निम्न में से कौन सा एक गंधी सूचक है, यानी कि एक सूचक ऐसा है जिसको हम सूंघ के पहचान सकते हैं कि ये क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर जो लौंग है वो एक गंधी सूचक हो जाता है।
मेंडलीफ, मेंडलीफ की आवर्ती नियम किस पर आधारित? तो मेंडलीफ की जो आवर्त सारणी थी वो किस नियम पर आधारित थी? तो ये था उनके वेट के अनुसार, यानी कि परमाणु द्रव्यमान के अनुसार था। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। और मेंडलीफ जो था, जब इन्होंने अपना आवर्ती नियम दिया था तो उस समय कुल टोटल 63 एलिमेंट थे, ठीक है, एलिमेंट जो तत्व थे उस समय उस समय खोज लिए गए थे। तो इन्होंने क्या कहा था कि इन्होंने आवर्त सारणी को वर्ग और आवर्त में यानी कि इनको किया था। आवर्त, देखिए आवर्त कितने थे इन्होंने, इनके हिसाब से आवर्त की अगर बात करेंगे 7 आवर्त थे, और अगर बात करेंगे वर्ग की तो इनके पास जो थे वर्ग में 9 वर्गों में या 7 आवर्त में इन्होंने सारे एलिमेंट को डिवाइड किया था, अलग अलग किया था। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। यही नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे, इनमें से कौन सा रसायन जल में घुलनशील नहीं है? तो कौन सा रसायन है जो कि जल में घुलनशील नहीं है? तो कैल्शियम कार्बोनेट सी ए ओ ए जो होता है, कैल्शियम कार्बोनेट जो होगा, तो ये जो हो जाएगा calcium carbonate C A C O three, calcium carbonate C A C O three जो होता है वो जल में घुलनशील नहीं है। मार्स गैस का प्रमुख घटक है, देखिए मार्स गैस जो होता है मीथेन होता है, और ये ज्यादातर दलदली दलदली क्षेत्रों में पाई जाती है, या फिर आप धान के जो खेत होते हैं वहां ये पाई जाएगी, धान के खेतों में, खेतों में। सो नेक्स्ट क्वेश्चन, अम्ल की वृद्धि होने के कारण मांसपेशियों में ऐंठन हो जाना। यदि अम्ल की, कौन से अम्ल की वृद्धि होने के कारण मांसपेशियां जो होती है आपकी ऐंठन हो जाती है, यानी कि अगर आप अधिक एक्सरसाइज करते हैं तो ये अम्ल इकट्ठा हो जाता है। तो ये जो अम्ल होता है ये होता है लैक्टिक अम्ल होता है। लैक्टिक अम्ल जो होता है आपकी मांसपेशियों में जमा हो जाता है, जिसके कारण आप ऐंठन होना जाए हो जाता है। यदि आपको इसको फॉर्मूला लिखना है, रासायनिक सूत्र लिखना है, तो C three S six O three होता है, इसका रासायनिक सूत्र होता है। देखिए यही अगर फार्मिक फार्मिक अम्ल की बात करेंगे, ये होता है रेडांट में, चींटियों में पाया जाता है, चींटी में। मैलिक अम्ल की बात करेंगे, ये पाया जाता है सेव में, एप्पल में पाया जाता है, सेव में पाया जाता है। मैलिक अम्ल कहाँ पाया जाता है? सेव में पाया जाता है। और एसिटिक अम्ल जो होता है वो कहाँ पाया जाता है? विनेगर में पाया जाता है। रक्त एक प्रकार का ऊतक है, देखिए रक्त एक प्रकार का संयोजी ऊतक है। रक्त और हड्डियां जो होते हैं ये एक प्रकार के संयोजी ऊतक होते हैं। पौधे में फ्लोएम का काम क्या है? तो फ्लोएम जो होता है वो भोजन का परिवहन करता है, और जाइलम जो होता है वो पानी का परिवहन करता है। तो इसका आंसर नंबर ए हो जाएगा। यही विकास के सिद्धांत संबंधित है। तो विकास का सिद्धांत किससे संबंधित, किसने विकास का सिद्धांत दिया था? तो ये चार्ल्स डार्विन ने विकास का सिद्धांत दिया था।
यही अगर बात करें एनालिडा वर्ग से संबंधित नहीं, देखिए एनालिडा वर्ग क्या होता है, देखिए एनालिडा जो वर्ग होता है इसमें जो इसके प्राणी होते हैं वो एक खंड युक्त में पाए जाते हैं, इनके शरीर जो होता है खंडों में विभाजित होता है। तो देखिए केचुआ हो गया, ये हो जाएगा, नेरिस हो गया, जोंक, ये सब एनालिडा में आते हैं। यहीं अगर एस्केरिस हो जो गया, एस्केरिस जो हो गया वो नहीं संबंधित, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। सो आज के लेक्चर में इतना ही। अगर वीडियो को पसंद है चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। चलिए, thank you.